अगर ये सिस्टम इतना अधिक केरलेस था जो जनता के जीवन के साथ खिलवार करते थे जो एक्सपाइड मेडिसिन एम्बलेस पर रखते थे जहां सिलिंडर नहीं थी उसको उस इंस्पेक्शन रिपोर्ट को दरकिनार करके आपने दे दिया नितिश कुमार जी आपको इसका जवाब देना पड़ेगा कि पान साल दुबारा किस आधार पर इस कंपनी को देया गया है बिहार के लोखित के एक बहुत ही महतुपुन विशय पर अपनी टिपणी देने के लिए मैं आपके समक्त उपस्थित हुआ हूँ कल इस विशय को हमने उठाया था तो जद्यू की ओर से सफाई दी गई थी ये मामला बिहार की आम जनता के जीवन स्वास्त के संबन में है आपको मालुम है एक फ्री एम्बुलेंस सर्विस चलाई जाती है जिसमें फोन करने पर दर्वती महिलाएं बच्चे इत्यादी को अस्पाल पहुचाने में सेवा दे जाती है उस एम्बुलेंस में जीवन बचाने वाली दवा होनी चाहिए उसमें आक्सिजन होना चाहिए उसमें एयर कंडिशनी की फैसिलिटी होनी चाहिए ताकि जल्द से जल्द गंभीर आवस्था में गरीब रोगी बच्चों गर्वती माताओं वृद्धों सबों को अस्पताल पहुचाया जाए एक कंपनी है पश्वपती डिस्ट्रिबूटर करकर के प्राइवेट लिमिटेड पश्वपती नाद डिस्ट्रिबूटर प्राइवेट लिमिटेड ये जदियू के एंपी हैं मानिय जहानाबाद के एंपी उनके बेटे के कंपनी है इसको पहले एक पांच साल के लिए मिला था। इस बार दुबारा पांच साल के लिए दे दिया गया सभी नियम प्रक्रियाओं की अवहिलना कजर के और तीन साल तीसरी बार करने का भी उसमें आप्शन पहले बार लगा दिया गया। जिनको नहीं मिला वो कोट में गये मामला कोट में पेंडिंग है। फिर बिहार सरकार ने आड़ोकर जनल की राय क्यानुसंशा क्या लोग में इनको दे दिया। कहा गया है लोइस बिडर हैं जहां तक हमारी जानकारी मिली है कि पूरे आवशक्ताओं को शिठिल किया गया आपके पास इतना कॉल सेंटर होना चाहिए इतना एम्बले चलाने का अंबर होना चाहिए। डिली के अखबार इजन एक्सप्रेस ने इस पर बहुत बड़ी तहकिकात की है और आज दूसरी जो खबर आई है वो और चौकाने वाली है और बहुत चिंता जनक है। बिहार सरकार की स्वास्थ सेवाओं के द्वारा कोविड काल में जद्यू के एम्पी के बेटे के इस एम्बुलेंस चलाने वाली कंपनी की आडिट की गई। और आडिट में पाया गया कि एक्सपायड मेडिसिन थी एम्बुलेंस में समझ गया आप एम्बुलेंस में एक्सपायड मेडिसिन पाई गई और ऑक्सिजन सेलंडर भी काम नहीं कर रहा था। और कई बार तो आपके एसी भी नहीं काम कर रहा था। और ये सब गोट की हैं जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ वो करोना काल में है जिस समय एम्बुलेंस की सबसे दिकावशक्ता थी। और जो नोडल प्रत्ना में सेंटर नम्स बनाया गया था को याद होगा कोविड का उनके द्वारा भी एक दंभीर आपत्ती प्रकट की गई है। यह देखिए भागलपूर के साथ एम्बुलेंस का इंस्टेक्शन किया गया अक्टूबर चार्थ 2019 को इसमें मुंगेर भागलपूर में एक्सपाइड मेडिसीन, माइक्रो ड्रिप्स यह सब एम्बुलेंस में पाया गया, कोई औक्सिद नहीं था। मैं खाली audit report से पढ़ रहा हूँ जो इसमें quoted है। 13 फ्रवरी 2020 को साथ एम्बुलेंस को वैशाली मुदफरपूर में इस्पेक्ट किया गया, इसमें एर कंडिशन नहीं था, expired medicine पाप किया गया। फ्रवरी 24 दोजार बीस को नलंदा नवादा में भी expired medicine पाया गया और जो बाकी ड्रग्स वगरें हो भी नहीं रखे गये। फ्रवरी 24 दोजार बीस को नाइन एम्बुलेंस को इस्पेक्ट किया गया, कहां कहां सुपॉर समस्तिपूर दरवंगा में एर कंडिशन काम नहीं कर रहा था और minimum drugs जीवन के लिए नहीं था। और जुलाई छे दोजार बीस को चौदा एम्बुलेंस इस्पेक्ट किया गया मुजफरपूर समस्तिपूर सुपॉल में और यहां पर audit ने पाया कि expired medicine एम्बुलेंस में रखा हुआ है। और इसी प्रकार से आपके दर्भंग अर्वल भोजपूर बक्सर का पांच एम्बुलेंस है और जहानाबाद का 11 एम्बुलेंस है वहाँ भी यही हाल है कि non-functional blood pressure, empty cylinder expired medicine तो जो MP साथ के बेटा यह चलाते हैं उनके पिता की कंस्वेंसी जहानाबाद है। वहाँ के भी अम्बुलेंस में एक्स्पार मेडिकल कॉलेज का जो पांच एम्बुलेंस था डेडिकेटेड कोविड में उसमें भी वही हाल था पूरी गरवड़ी थी बाकी में। अब हम एक सवाल करना चाहते हैं। इसको क्यों दिया गया है? क्यों दिया गया है? इसलिए कि जो डिस्ट्रिबूटर कंपनी हैं पश्मदिनाथ वो जद्यू के MP के बेटे की हैं। क्या यह आडिट रिपोर्ट बिहार साधार के पास थी या नहीं थी? अभी मैं बिडर वगरे में जाई नहीं रहा हूं। अगर यह सिस्टम इतना अधिक केरलेस था जो जनता के जीवन के साथ खिलवार करते थे, जो एक्सपार्ड मेडिसिन एम्बलेस में रखते थे, जहां सिलिंडर नहीं थी, उसको उस इंस्पेक्शन रिपोर्ट को दर्किनार करके आपने दे दिया। नितेश कुमार जी आपको इसका जवाब देना पड़ेगा, कि पान साल दुबारा किस आधार पर इस कंपनी को दे आ गया है। इस इस इंविस्टिकरिड रिपोर्ट में लिखा हुआ है, किस किस एम्बुलेंस में ये पाया गया। और आपको हम बता दें, जिसको भी ये काम मिलता है, उसका काम है गाओं से या किसी महले से एम्बुलेंस गया, तो उसको ले करके एस्पताल पहुंचाना। तो ऑक्सिजन जरूरी है, मेडिसिन जरूरी है, जीवन दाइनी और ये सब एक्सपायड है। तो इसकी मैं बहुत भर्षना करता हूँ, मैं मांग करूँगा कि तुरत इनके एम्बुलेंस सर्विस को रोका जाए, मैं बहुत गंभीता से मांग कर रहा हूँ, बिहार सरकार के द्वारा, बिहार की गरीब जंता के जीवन के साथ, सुरक्षा के साथ, जो खिलवार किया तो मैं मांग करूंगा कि अगर थोड़ी भी लोक लाज है तो तुरत में इसको रोका जाए और इसके पूरे मामले की जाज कराई जाए